हाय स्टूडेंट्स, मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को BRICS MATHS में आने वाले क्वेश्चंस का कुछ सैंपल दिया था, जिसमें मैंने पार्किंग क्वेश्चन और राइनोस क्वेश्चन किया था। आज मैं आपको दिखाता हूँ ये robot question कैसे होता है। देखो, इस robot question में क्या करना है कि हमें रोबोट को मूव करना है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है robots move in a straight line until the obstacle stops them, ठीक है। तो अब हम लोग देखो यहाँ पे नेक्स्ट दिया हुआ है, click on next to see how the red robot goes into the capsule. देखो मैंने नेक्स्ट कर दिया। देखो सबसे पहले ये ब्लैक जो लाइन है उसके पास जाके वो रुकेगा। ये रोबोट जब तक कुछ ऑब्स्टिकल नहीं आएगा नहीं रुकेगा। ये स्पेस शटल, अब देखो अब ये यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ से हम इसे यहाँ पे मूव कर सकते हैं। ये हो गया। अब देखो इस पे टास्क कैसा रहेगा। ये यहाँ पे है move the robot so that the red robot will be in the space capsule, make as few moves as possible. इसका बेस्ट मूव है पांच मूव। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आप इसको कैसे पांच मूव में यहाँ तक पहुंचाएंगे। तो देखो मैं इसको करके दिखाता हूँ। ये वाला जो है मैं इसे यहाँ ले जाता हूँ, फिर एक मूव हमारा हो गया, इसे मैं यहाँ ले जाता हूँ, दो मूव हो गया, इसे मैं यहाँ ले आता हूँ, तीन मूव हो गया, ये हो गया हमारा, इसे नीचे चार मूव और ये आ गया यहाँ पांच मूव। देखो हमारा डन। देखो ये दिखा रहा है हमारा पांच Moves में कंप्लीट हुआ और इसका बेस्ट रिजल्ट भी पांच Moves है। तो इस तरीके से ये रोबोट वाला क्वेश्चन पांच Moves में मैंने सॉल्व करके दिखाया। आपको इसे मिनिमम Moves में करना है कंप्लीट, ठीक है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।